अरे रमेश भाई हाँ ये तो रमेश और उसका परिवार लग रहा है लेकिन साथ में ये कौन है ये रूख क्यों रहे है रमेश भाई कैसे हो कहां थे आप लोग इतने महीनों से ना कोई खबर अचानक आज ऐसे कौन हैं लोग जीव हमें गैर सरकारी संगठन से हैं आप लोगों को शार याद होगा कुछ चार-पांच महीने पहले गाउं में कुछ लोग गाउं के युवकों और मर्दों को अच्छे मजदूरी के सपने दिखा कर ले गए थे उन्ही के जाल में रमेश और उसका परिवार भाज गया था रमेश अम आप ही क्यों नहीं बताते कि आपके साथ क्या बीता भगवान का शुकर है कि हम वहाँ से जिन्दा लोटे हैं भाई उनकी सब बातें जूर थी एक तो वो हम सब को गाउं और शेहर से कई मील दूर ले गए और हमारे आसपास के लोगों की भाशा भी अलग थी और फिर हम लोगों को इंट भटे में काम करवाया काम का कोई वक्त नहीं होता था रोज 12-14 घंटे काम करवाते थे और अगर हम थोड़ा भी पीट सीधा करने कोशिश करते तो बहुत गंदी गंदी गालियां देते और कई बार हाथ भी उठाते थे हमें ठीक से खाना तक नहीं मिलता था अमारी आवाद सुनने के लिए वहां कोई नहीं था ना उनोंने हमें तन खा दी और ना वहां से जाने दिया भाई, एक बार उनकी आपस की बात सुनकर मालुम चला कि उन्होंने हम लोगों को बन्धक बना लिया है और फिर हमें किसी तरह अरुन सर और कल्पना मैडम का नमबर मिला और भगवान भला करें इनका इन्होंने हमें उनके चंगुल से बाहर निकाला हमारी संस्था आप जैसे भाई और बहनों के लिए काम करती है और सरकार के साथ मिलके आपके पुनरवास के कारे में साहता करते हैं जैसे इनको सरकार से एक बचाव पातर दिलवाना और उसके अंतरगत सरकार आपको कुछ राशी भी देती है और आपके खेतों पर पानी, बीज, बिजली जैसी सुविधाओं को उपलब्ध करवाती है ताकि आप खेती बाड़ी करें और गाव में असुविधा के कारण बंधुआ मस्दूरी में नाफसें आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप लोग सतरक रहें और अपने अधिकारों के बारे में जाने आपकी जागरुकता ही आपका बचाव है